Hello friends, welcome again. जैसा कि आप जानते हैं कि अभी हम लोग प्रीवियस ईयर्स के Question Paper डिस्कस कर रहे हैं और इसमें हमने लास्ट एपिसोड में एंशिएंट हिस्ट्री का फर्स्ट पेपर BA फर्स्ट ईयर का डिस्कस किया था और आज हम BA फर्स्ट ईयर का ही geography का पेपर डिस्कस करेंगे। ये भी फर्स्ट पेपर ही है जो कि national education policy के हिसाब से फर्स्ट Semester में आता है। तो आइए चलिए देखते हैं।
आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये BA part 1 का पेपर है और national education policy के अनुसार ये 2022 का पेपर है, यानी कि प्रीवियस ईयर का पेपर है। सब्जेक्ट है आपका geography और पेपर ये फर्स्ट है, इसका मतलब ये है कि ये फर्स्ट Semester का पेपर है। फर्स्ट Semester में आपका ये पेपर आना है। तो फिजिकल geography पेपर का नाम है, geography के फर्स्ट पेपर का नाम है फिजिकल geography और यहाँ पर आपको टोटल 2 घंटे का समय मिला है, जबकि मैक्सिमम मार्क्स हैं 75 मार्क्स। तो देखते हैं, देखो आप जब भी एग्ज़ाम देने जाओ तो हमेशा इंस्ट्रक्शन को ज़रूर पढ़ लिया करिए। बहुत से स्टूडेंट जो है उसे पढ़ते ही नहीं और सीधे क्वेश्चन अटेम्प्ट कर देते हैं, जो कि सही तरीका नहीं है, इससे कभी-कभी काफ़ी मुश्किल आ जाती है। तो आइए चलिए देखते हैं। यह प्रश्न पत्र 3 खंडों आ, बा एवं सा में विभाजित है। प्रत्येक खंड में दिए गए निर्देशों का पालन कीजिए। खंड आ, बा एवं सा से क्रमशः 9, 36 एवं 30 अंकों के हैं। तो यानी कि जो सेक्शन ए है, आ है, वो 9 अंक का है, सेक्शन बा 36 अंक का है और सेक्शन सा 30 अंकों का है। तो सबसे पहले सेक्शन ए, जो कि अति लघुत्तरीय प्रश्न है, वेरी शॉर्ट आंसर के जो है आपके क्वेश्चन है ये। और इसमें देखिए, इस खंड में केवल एक प्रश्न है जिसके 5 उप प्रश्न हैं, यानी क्वेश्चन 1 है उसके ए बी सी डी ई करके 5 जो है उसमें उप प्रश्न हैं। किन्हीं 3 उप प्रश्नों का उत्तर आपको यहाँ पर देना है 5 में से। और इसमें प्रत्येक उप प्रश्न की शब्द सीमा 50 शब्द है, यानी कि आपको लगभग आधा पेज लिखना है। 100 शब्द जब कहे तो एक पेज का आंसर दिया करिए। तो प्रत्येक उप प्रश्न 3 अंकों का है। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन, भौतिक भूगोल क्या है। दूसरा क्वेश्चन है कि गोखुर झील क्या है। गोखुर एक झील है, तो आपको बताना है इसके बारे में। सियाल सीमा निफे को परिभाषित कीजिए। जब आप धरती की आंतरिक संरचना का अध्ययन करेंगे तो वहाँ पर सियाल, सीमा और निफे आते हैं, तो आपको इन तीनों को परिभाषित करना है। अगला है साइक्लोन, यानी कि चक्रवात क्या है, चक्रवात क्या होता है। अ, इसके बाद है कि क्षोभ मंडल यानी कि ट्रोपोस्फियर, जो पृथ्वी पर वायुमंडल है उसकी अलग-अलग परतें हैं, उन्हीं में से एक परत का नाम है क्षोभ मंडल या ट्रोपोस्फियर। तो इसे आपको यहाँ पर परिभाषित करना है, उसके बारे में बताना है। ये ध्यान रखिएगा कि ज़्यादा बड़े आंसर ना लिख दीजिए, केवल 50 शब्दों में ही रहिएगा, आधे पेज हद से हद बढ़ जाएं तो एक पेज तक चले जाएं, इसके आगे बिल्कुल भी नहीं जाना है क्योंकि नंबर आपको ज़्यादा नहीं मिलेंगे, जितने नंबर का क्वेश्चन है उतने ही नंबर मिल सकते हैं। तो अब आता है सेक्शन बी। सेक्शन बी लघु उत्तरीय प्रश्न है, शॉर्ट आंसर, और इस खंड के सात उपप्रश्नों में से किन्हीं चार उपप्रश्नों के उत्तर लगभग 225 शब्दों में दीजिए। तो जैसा मैंने आपको बताया कि 50 मतलब आधा, तो अगर आपके 200 शब्द हैं तो यहाँ पर आपको दो पेज और 225 हैं तो दो, दो से ढाई पेज का आप आंसर यहाँ पर दे सकते हैं। और साथ में से आपको यहाँ पर केवल चार ही प्रश्न अटेम्प्ट करने हैं और प्रत्येक प्रश्न नौ अंकों का है। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। पवन के अपरदन द्वारा निर्मित किन्हीं दो स्थल रूपों की व्याख्या कीजिए। तो ये हो गया आपका पहला क्वेश्चन। दूसरा है भू संतुलन को परिभाषित कीजिए। तो भू संतुलन, भू, भू संतुलन किसे कहते हैं? आइसोस्टैसी को कहते हैं। तो इसे जो है आप परिभाषित कीजिए। अगला क्वेश्चन है विभिन्न प्रकार के ज्वारों की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। ज्वार भाटा आता है समुद्र में, तो आपको विभिन्न प्रकार के ज्वार के बारे में यहाँ पर बताना है। वायुमंडल को परिभाषित कीजिए, ये आपका अगला क्वेश्चन है। वायुमंडल देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप प्लेट विवर्तन के सिद्धांत और वायुमंडल जरूर जरूर पढ़ के जाइएगा, ये हमेशा आना ही आना है। तो वायुमंडल को परिभाषित कीजिए, ये आपका डी है। ई क्वेश्चन क्या है कि जीवमंडल की संकल्पना क्या है। इसके बाद एफ देखिए, जैसा कि मैंने आपसे कहा भी कि प्लेट विवर्तन की क्या है या प्लेट टेक्टोनिक्स क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, महाद्वीपीय मग्न तट क्या है। तो मग्न तट मतलब कॉन्टिनेंटल शेल्फ, तो महाद्वीपीय मग्न तट क्या है। ये सभी क्वेश्चन जो है मैं आपको इस पर मैंने वीडियो बना भी दिए हैं, आगे भी बहुत बनाने वाला हूं। आपको कंप्लीट कोर्स इस चैनल पर मिल जाएगा, आपको कोई भी बुक वगैरह खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर आपको कंप्लीट नोट्स भी प्रोवाइड कराई जाएगी। तो आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका आ गया section C. Section, section C जो है ये आपका ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, लॉन्ग आंसर टाइप। और इसको देखिए, इसके निर्देश इसमें क्या कह रहे हैं कि इस खंड के चार उप प्रश्नों में से किन्हीं दो उप प्रश्नों के उत्तर लगभग 475 शब्दों में दीजिए। 475 मतलब आप लगभग चार से पाँच पेज में इसका आंसर लिखेंगे। प्रत्येक प्रश्न 15 अंकों का है। तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, आइए देखते हैं। प्रवाल भित्ति क्या है? प्रवाल भित्ति के विकास हेतु उपयुक्त दशाओं का वर्णन कीजिए। प्रवाल भित्ति मतलब कोरल रीफ, तो ये क्या है और ये किस तरह से विकसित होती है, किन दशाओं में ये विकसित होती है, इसको आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेविस एवं पैंग के अपरदन चक्र की तुलनात्मक व्याख्या कीजिए। इन दोनों ने ही अपरदन चक्र के बारे में बताया है, दोनों के अपरदन चक्र अलग-अलग हैं, आपको उनकी तुलनात्मक व्याख्या करनी है।
नेक्स्ट है पर्यावरण एवं जीवमंडल पर निबंध लिखिए, तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है। और अब डी है आपका वायुमंडल की विभिन्न परतों की संरचना एवं विशेषताओं को बताइए। तो ये।